हाई गाइस वेलकम बैक तो माई चानल आज की सुडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर कने वाली हूं मिंत्रा का हॉल मिंत्रा से मैंने कुछ क्लोथ और किये हैं जो कि जब उनकी एंड और रिजन से जल रही थी तभी मैंने यह क्लोथ और किये थे तो वह आज रिसीव हो आज मैं आप लोगों के साथ उसी का रिव्य और डेमो शेयर कने वाली हूं साथ के साथ वियर करके भी दिखाऊंगी आपको और प्राइजिंग और क्लोथ की क्वालिटी भी आप लोगों के साथ शेयर करूंगी इससे पहले पर मैंने एक मिंत्रा हॉल किया हुआ है अगर आपने वह नहीं देखा तो पहले जाकर के वह देख लीजिए वह भी बहुत ही स्टनिंग क्लोथ का जो हॉल था और उसका भी लिंक मैं आई बटन में दे दूंगी और डिस्क्रिप्शन में भी शोर दूंगी तो आप रग वहां की जाकर किसको चेकाड कर सकते हैं सकते हैं केश्राइब किस्तार सब्सक्राइबैंने क्लोफेर देख meant पर उस विदे का रेक सितार है पर और हइं जरेलमल के आप मनें ठीटन केमां टेण य सॉस्ट और को रेयो रेयोन मिकसा आइध में हैं और स्लेटन में वह एंस तरहецं चली मिंते हैं आप शोठे बाहा फारिक बारिक से भूटे जो धागे का जो थ्रेड वर्क होता है वो किया हुआ है वारिक बारिक सा इस तरी के फूल मने हुए हैं इस पे और पत्या बनी होंलिहें थ्रेड वर्क दिया हुआ हैं और ये एब की साइड है ये नीचे के साइड independent है मैं बात करूं तो यह प्रख्या ब्रैंड का है और MRP इसकी कुछ 1048 रुपए है लेकिन यह मुझे 675 रुपए में रिस्तीव हुआ है और काफी ब्यूटिफुन फुर्ता है क्वालिटी इसकी काफी अच्छी है पिछे की साइड में आपको दिखा देती हूं पिछे की साइड से बिल्कुल प्लेन है देख सकते आप और बहुत अच्छी क्वालिटी का क्लोथ है यह तो इसका पिल लिंक मैं आपको निचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में छोड़ दूंगी तो आप महां से जाकर कि इसको चेकाउट कर सकते हैं मैंने माहां से पर्चेस की है वो यह परपल और पिंक काइंड ओफ ड्रेस है यह एक कैप पैटन में ड्रेस है यह इस तरह की की ऊपर आपको कैप मिल जाती है यह बुरा नैट है और नैट काफी अच्छी कॉलिटी का यूज हुआ है अंदर जो प्लोथ दिया हुआ है वो थोड़ा सा सिंथेटिक काइंड ओफ मटेरियल है और दिस फ्रॉम दी ब्रेंड यूएन एफ यह यूएन एफ ब्रेंड का यह प्लोथ है और इसकी पिक मैं साइट में लगा दूंगी साथ के साथ मैं वीडियो भी चला दूंगी कि यह पहनने पर कैसे लगता है यह पुरा फ्लोर लेंड से प्रैस है और काफी अच्छा इसमें आपको घेर मिल जाता है प्राइजिंग की अगर मैं बात करूं तो यह मुझे 508 में रिसीव हुआ है जो की काफी अच्छी प्राइस है 508 के साथ से इतना ब्यूटिफुल कलर इसका काफी ब्यूटिफुल है क्लोथ की क्वालिटी काफी अच्छी है और वियर करने पर एक्चुल में बहुत ही प्रिटी लग रहा था तो प्राइस काफी वर्थ करता है तो इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में छोड़ दूँगी तो आप महां से जाकर कि इसको चेक आउट कर सकते हैं तो गाइस नेक्स्ट मैंने वहां से पर्चेस किया है वह एक पुर्था प्लाजो सेट और ये युखता ब्रैंट का पुर्था प्लाजो सेट है और ये कुछ मस्टड यलो कलर का है देख सकते आप इस तरह यहां पर अगर आप फ्रंट में देखेंगे तो इसमें ठ्रेट दिया हुआ है क्रॉस पैटन में और यहां थोड़ा नीचे की साइट आप देखेंगे तो इसमें चोली और चुननट दोनों का मिक्स दिया हुआ है याने चोली और चुननट पैटन दोनों आपको मिल जाता है रेयोन का मटेरियल है काफी अच्छी क्वालिक्टी का है भी और इस तरह से यहां पर आपको प्लाजो के साथ का जो क्लोथ है उसके क्लोथ के आपको यहां बटन मिल जाते हैं पीछे से बिल्कुल प्लेन है यह और पीछे से देख सकते हो बिल्कुल प्लेन है बट फ्रेंट से यह कुछ इस तरह से दिखता है और प्राइजिंग के काफी बड़ा है मुझे रिसीव हुआ है यह प्लाजो तो यह प्यॉर कॉटन का प्लाजो है कुर्ता जो इसका था वो रयाउन मटेरियल का था और प्लाजो इसका जो है वह प्यॉर कॉटन का है काफी अच्छी कॉलिटी का कॉटन है और इस तरह का आपको प्रेंटेस में दे और पहनने पर काफी अच्छा लोग भी मैंने बता दी इसकी यह मुझे कुछ 800 रुपीज में सेल में मिला था जब उनकी एंड फ्रीजन सेल चल रही थी कॉलिटी गुट और मटेरियल काफी अच्छा है इसका प्राइसिंग वाइस भी काफी बुड़ है अब मुझे नहीं पता है इसके प्राइट बढ़ गई हो तो मुझे नहीं मालूं इसका भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा नेक्स्ट जो प्रोडक्ट मैंने वहाँ से पर्चेस किया है वह यह कुछ इस तरह की वाइबरेंट पिंक कलर का ड्रैस है सामने आपको फ्रंट में इस तरह की बौटनेक मिल जाता है आपर और नीचे की साइड अगर आप देखे तो इस तरह की का ब्लू और बोल्डन प्र और मतेरियल के अगर बात करूँ तो फ्यॉर कॉटन है इस तरह की फॉर्थ स्लेस मिल जाती है इसलेस पर भी इहां पर आपको प्रिंट और इस तरह की कट और यहां पर बटन देखने मिल जाता है अगर इस फेल ब्रैंड की मैं बात करूँ तो ये बटन लाइन करके कोई brand है उनकी तरब से है और MRP इसकी 999 है लेकिन यह मुझे 999 में ही रिसीव हुआ है और साथ में देखो इसमें एक यह पाउच रिसीव हुआ है जिसमें एक्स्ट्रा बटन दिया हुआ है जो स्लेव में इनके बटन्स लगे हुए है ना उसी में से अगर कोई बटन गिर जाता है त चांस तो यह उन्होंने एक्स्ट्रा दिया हुआ विच इस वेरी गुड थेंग और नीचे यह चोली पैटन में है यह देख सकते इस तरह के यहां पर चोली बनी हुई है और काफी घेर वाला कुपता है यह इसमें अच्छा खासा घेर आपको देखने मिल जाता है नीचे क बिल्कुल प्लेन है नो सॉरी पीछे से भी इसमें प्रिंट दिया हुआ है याने प्रिंट आपको फ्रेंट में भी मिलेगा और पीछे की साइड मिलेगा इसके साथ मुझे जो रिसीव हुए वो है एक ट्राउजर तो यह प्लाजो नहीं था इसके साथ में इसके साथ में तो यह ट्राउजर है इसका इसमें पीछे की साइड यहां लास्टिक लगा हुआ है और यह देख सकते हैं आप इस तरह की इसकी पैंट है और नीचे की साइड अगर आप देखोगे तो यह यहां पर ना कट दिया हुआ है और साथ के साथ यहां पर यह डिजाइन भी हुए है यह प्रिंट दिया हुआ है इस तरह का यहां पर और एक छोटो सा कड दिया हुआ है इसके अंदर और यह मुझे 999 यानि 999 में मुझे यह रिसीव हुआ है कपड़े की कौलीटी काफी अच्छी है है इस स्वाटन इसमय ब्रेया है और कलर काफी वाइब्रेंट है सब्सक्राइब कर दीजिए अपने फ्रेंड फैमिली के साथ शेर कर दीजिए मिलती हूं नेक्स वीडियो में तिल दन बाबाय टेकर आनक नौल